नमस्कार, मोटिव For All में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Daily current affairs यानी कि 22 जुलाई 2021 का Current Affairs जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू किए गए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक्स उत्कृष्ट उत्कृष्टता पुरस्कार से कौन सा मंत्रालय जुड़ा हुआ है? ऑप्शन है ए वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, बी रेल मंत्रालय, सी खेल मंत्रालय, डी गृह मंत्रालय। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। राज्य सरकार ने राष्ट्रीय लॉजिस्टिक्स उत्कृष्टता पुरस्कार शुरू किया है। यह पुरस्कार दो श्रेणियों में दिया जाएगा। पहले समूह में लॉजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर सेवा प्रदाता शामिल है और दूसरी श्रेणी में विभिन्न उप-, उपयोगकर्ता उद्योग शामिल है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय की वेबसाइट के माध्यम से प्रविष्टियां जमा करने के लिए संगठनों को आमंत्रित किया जाएगा। शॉर्टलिस्ट किए गए प्रवेशकर्ता अपना केस राष्ट्रीय जूरी पैनल के सामने पेश करेंगे और विजेताओं की घोषणा 31 अक्टूबर 2021 को की जाएगी। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के किस आईआईटी संस्थान ने अपनी तरह की पहली ऑक्सीजन राशनिंग डिवाइस एमलेक्स की विकसित की है? ऑप्शन है A IIT Pune, B IIT Kharagpur, C IIT Delhi, D IIT Ropar. सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि आईआईटी रोपड़। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ ने हाल ही में मेडिकल ऑक्सीजन सिलेंडरों के जीवन काल में तीन गुना बढ़ोतरी करने के उद्देश्य से अपनी तरह की पहली ऑक्सीजन राशनिंग डिवाइस एमलेक्स विकसित की है। यह डिवाइस एमलेक्स सांस लेने तथा रोगियों द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने के दौरान रोगी को ऑक्सीजन की आवश्यकता आवश्यक मात्रा की आपूर्ति करती है। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने औद्योगिक पैमाने पर स्वदेशी हाई स्ट्रेंथ बीटा टाइटेनियम मिश्र धातु विकसित की है? ऑप्शन है A ISRO, B DRDO, C BCCI, D Tata group. सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि डीआरडीओ।
चौथा क्वेश्चन है, एरो स्पेस स्ट्रक्चरल फोर्जिंग में इस्तेमाल के लिए हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने हैदराबाद में स्थित प्रमुख रक्षा धातुकर्म अनुसंधान प्रयोगशाला में औद्योगिक पैमाने पर वेनेडियम, आयरन और एल्युमिनियम युक्त एक high strength metastable beta titanium मिश्र धातु विकसित की है। चौथा क्वेश्चन है, भारत सरकार ने डेयरी क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देने और सुगम बनाने के लिए किसकी स्थापना की है? ऑप्शन है A dairy increase accelerator, B dairy move accelerator, C dairy mix accelerator, D dairy investment accelerator. सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि डेयरी इन्वेस्टमेंट एक्सेलरेटर। भारत सरकार के पशुपालन एवं डेयरी विभाग के डेयरी विभाग ने देशों में डेयरी क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देने और सुगम बनाने के लिए डेयरी इन्वेस्टमेंट एक्सेलरेटर की स्थापना की है। ये इन्वेस्टमेंट एक्सेलरेटर निवेशकों के साथ इंटरफेस के रूप में काम करने के लिए बनाई गई एक क्रॉस फंक्शनल टीम है। पांचवा क्वेश्चन है, लॉजिस्टिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य से सरकार ने किस पुरस्कार किस पुरस्कार की शुरुआत की है? ऑप्शन है ए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक उत्कृष्टता पुरस्कारों, बी राष्ट्रीय लॉजिस्टिक पुरस्कारों, सी राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कारों, डी इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि राष्ट्रीय लॉजिस्टिक उत्कृष्टता पुरस्कारों। भारत सरकार ने लोगों का लॉजिस्टिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय लॉजिस्टिक उत्कृष्टता पुरस्कारों की शुरुआत की है। यह पुरस्कार दो श्रेणियों में विभाजित किए गए हैं। पहले समूह में लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर सेवा प्रदाता के लिए और दूसरे विभिन्न उपयोगकर्ता उद्योग के लिए है। छठा क्वेश्चन है, अगर पेड़ों की व्यावसायिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने पहल शुरू की है? ऑप्शन है ए केरल सरकार, बी गुजरात सरकार, सी महाराष्ट्र सरकार, डी त्रिपुरा सरकार। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि त्रिपुरा सरकार। त्रिपुरा में अगर पेड़ों की व्यावसायिक खेती को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने पहल शुरू की है। साथ ही अगले तीन वर्षों में राज्य सरकार ने इस क्षेत्र में 2000 करोड़ रुपए का कारोबार हासिल करने का लक्ष्य रखा है। अगर एक सदाबहार पेड़ है तो जो त्रिपुरा राज्य में बहुतायत में उगता है।
सातवां क्वेश्चन है, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने हाल ही में देश में ऑटो ईंधन की बिक्री के लिए सात कंपनियों को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है ए नीति आयोग, बी खेल मंत्रालय, सी सूचना और प्रसारण मंत्रालय, डी पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने हाल ही में देश में ऑटो ईंधन की बिक्री के लिए सात कंपनियों को मंजूरी दे दी है। साथ ही तेल टर्मिनलों में विशेषज्ञता रखने वाला चेन्नई वेस्ट आईएमसी को भी ऑटो ईंधन बेचने की मंजूरी दे दी गई है। आठवां क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक के शीर्ष कारपोरेट प्रायोजकों में किसके ओलंपिक खेलों के दौरान ओलंपिक से संबंधित टीवी विज्ञापनों को नहीं प्रसारित करने की घोषणा की है? Option A Lakme, B Sony, C Toyota, D Hyundai. सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि टोयोटा। टोक्यो ओलंपिक 2020 के शीर्ष कारपोरेट प्रायोजकों में एक टोयोटा ने टोक्यो खेलों के दौरान अपने सभी ओलंपिक थीम वाले विज्ञापनों को रद्द करने की घोषणा की है। टोयोटा खेलों से संबंधित अपने सभी विज्ञापनों को रोटेशन यानी कि प्रसारण से हटा देगी, जबकि वर्ष 2015 में टोयोटा ने विश्व भर में ओलंपिक प्रायोजक बनने के लिए आठ साल के समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। नौवां क्वेश्चन है, छः सौ आठ दशमलव नौ नौ अरब डॉलर के विदेशी मुद्रा भंडार के साथ भारत विश्व का कौन सा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश बन गया है? ऑप्शन है ए पहला, बी तीसरा, सी चौथा, डी पांचवा। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी यानी कि पांचवा। बीसवीं लोकसभा में राज्य वित्त मंत्री पंकज चौधरी ने कहा है कि छः सौ आठ दशमलव नौ नौ अरब डॉलर के विदेशी मुद्रा भंडार के साथ भारत विश्व का पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश बन गया है। वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक और भारत सरकार सक्रिय रूप से देश की बाहरी स्थिति की निगरानी कर रहे हैं। दसवां क्वेश्चन है, भारतीय विरासत संस्थान को किस शहर में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है A Noida, B Patna, C Lucknow, D Bhopal. सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी कि नोएडा। केंद्र सरकार ने एक छत्र निकाय के रूप में नोएडा में भारतीय विरासत संस्थान स्थापित करने का निर्णय लिया है, जिसके तहत देश के सभी विरासत संस्थान संचालित होंगे। यह संस्थान कला, पुरातत्व, पांडुलिपि विज्ञान के इतिहास में परास्नातक और पीएचडी पाठ्यक्रम प्रदान करेगा।